कल, आज और नल। नमस्ते दोस्तों, मैं स्वागत करता हूँ मेरे और Dr P C Jain के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो थोड़ा स्पेशल है और ख़ास है मेरे लिए, क्योंकि आज का जो टॉपिक है जिसमें मैं बात करने जा रहा हूँ कि आ, कल, आज और नल, ये क्या है, एक परिभाषा है जिन्होंने ये परिभाषा लिखने वाले लेखक का नाम है रेणु देवपुरा, जो उदयपुर से हैं, और उन्होंने इस परिभाषा में बताया गया है कि किस तरीके से हम पानी का उपयोग करते हैं और उसका क्या परिणाम होगा आने वाले दिनों में, तो फ्यूचर में उसका क्या परिणाम होगा वो बताया। और मैं I am specially thanks to doctor P C Jain, जिन्होंने मेरे को ऐसी अपॉर्चुनिटी दी कि आपको मैं एक पॉडकास्ट जो परिभाषा है जो मैं आपको बता सकूं। तो आइए सुनते हैं कल, आज और नल की परिभाषा।
जल जीवन का आधार है। पानी बचाना और सहेजना हमारी आदत नहीं बना तो आने वाली नस्लें हमें माफ नहीं करेंगी। कल, आज और नल। प्यासे कौए ने मटके में कंकड़ डाले, पानी ऊपर आ गया। उसने प्यास बुझाई और उड़ गया। सदियों तक ऐसे ही चलता रहा। प्यासे कौए के वंशज अपनी प्यास बुझाते रहे। बीसवीं सदी की शुरुआत तक यूँ ही चला। बीसवीं सदी में मटका कुछ उन्नत हुआ, उसमें नल लगा दिया गया। उसी कौए का वंशज, प्यास उसे भी लगी। उसे एक मटका दिखाई दिया। मटके में पानी कम था, चोंच पानी तक नहीं पहुँच पाई। मटके में नल लगा था, उसने नल खोला, प्यास बुझाई और उड़ गया। नल खुला छोड़कर उड़ गया। ये थी प्यासे कौवे की कहानी भाग एक। हमारी कहानी कुछ ऐसे है कि सौ डेढ़ सौ साल पहले विकास नाम के एक आदमी ने नल का आविष्कार किया। नल ने देखा लोग जल का कितना सम्मान करते हैं। नहाना धोना होता है तो तालाब पे जाते हैं, बड़े आदर से पहले जल सिर पर डाल धीरे से तालाब में प्रवेश करते हैं। पीने के पानी के लिए महिलाएँ कुओं बावड़ी के सामने श्रद्धा से झुकती हैं। पानी का कलश भरती हैं, सिर पर रख बड़े आदर से घर ले जाती हैं। क्या मजाल रास्ते में एक बूंद छलक जाए। नदी की भी बहुत कद्र करते हैं, उसकी पवित्रता को अपनी प्रतिष्ठा मानते हैं। वर्षा के जल को तरह तरह से संचित करते हैं, कुएँ बावड़ी का निर्माण करवाते हैं। खेती सींचते हैं बैलों की सहायता से, उतनी ही जितना जरूरी हो।
बड़ा सहेज सहेज कर जल बरतते हैं, बड़ा आदर करते हैं जल का। जल की इतनी परवाह नल से सहन नहीं हुई। नल अपना महत्व मनवाना चाहता था, नेता की तरह अपना महत्व। जल जनता, नल नेता। जल से ज़्यादा नल का महत्व। अपने मिशन की शुरुआत उसने जल से की। जल को नल के मार्फत घर घर पहुँचाने के फ़ायदे बता उसे पटा लिया। सहज, सीधा, सरल जल उसकी बातों में आ गया, उसके रंग में रंग गया। बिचौलियों का प्रवेश मंजूर कर लिया गया। सब घरों में नल आ गए। जहाँ जल चाहिए वहाँ नल लग गए। नल खोलते ही जल ही जल। अब लोग जल के लिए नल के आगे झुकने लगे। यही तो नल चाहता था। चाहता था सब उसकी परवाह करें। तो लोग अब नल चाहने लगे। ढेर सारे नल। घर के कोने कोने में, हर कोने में नल। बाथरूम में तो छह सात, एक से एक बढ़िया, एक से एक कीमती। कीमत नल की, जल की नहीं। नल की सत्ता ने जल का पानी उतार दिया। सरकारी नल और टोंटी चोरों के गठबंधन से लोकतंत्र मज़बूत हुआ। बिजली के साथ नल की दोस्ती ने जल को और जलील कर दिया। बिजली यानी बिजनेसमैन, नल यानी नेता, जल यानी जनता। बिजली का बटन दबाओ, नल से पानी ही पानी पाओ। कुएँ तालाब से खींचो जल, सींचो खेती। ज़रूरत से ज़्यादा सींचो, कोई रोक टोक नहीं है। घर घर बोरिंग लगा दिए गए। भूगर्भ के जल के चूषक यंत्र, खटका दबाओ और भूल जाओ तो कोई बात नहीं, पानी ही तो है, बहता रहेगा, क्या परवाह करना। पानी की बर्बादी का दोष अब कोई नहीं मानता। हर जगह फ्लोइंग वाटर चाहिए, बहता पानी चाहिए। कार धोनी हो या फर्श, बर्तन धोने हो या बाल, फ्लोइंग वाटर होना चाहिए। नल है तो जल की क्या चिंता करना। शावर और बाथटब नहाने में भरपूर आनंद ज़रूरी है। नल का ध्यान रखना, जल का नहीं। नल नहीं अटकना चाहिए, नल खराब नहीं होना चाहिए। जल खराब होता है तो होता रहे।
अब जी भर के फैलाओ, व्यर्थ बहाओ, हजारों गैलन पानी रोज व्यर्थ बढ़ाकर कीचड़ में मिला दो। कोई अपराध नहीं, कुछ अपराध नहीं, कतई नहीं। उनके प्रति भी नहीं जिन्हें आज भी पानी लेने के लिए कई किलोमीटर चलना पड़ता है। चलना पड़ता है गंदे गड्ढों में से पानी एकत्र करने के लिए। चलना पड़ता है पहाड़ की तलहटी में टपकती बूंदों को सहेजने के लिए। चलना पड़ता है रीते कुओं के तले में उतर पानी बटोरने के लिए। पूरा दिन पानी की भेंट चढ़ जाता है। पर उनकी जिंदगी से हमें क्या मतलब? हमें तो नलों वाली, कीमती नलों वाली अपनी जिंदगी से मतलब है। तेज गर्मी से राहत के लिए इंतजार होता है बारिश का। इंतजार होता है देखने और आनंद लेने भर के लिए। बारिश का पानी इकट्ठा करने का खर्चा कौन करे? इतने से तो शोभा बढ़ाने वाले नल लगाना बेहतर है। पानी ही तो चाहिए, उनसे ही मिल जाएगा। महत्व सिर्फ नल का है, न कुएं का, न बावड़ी का, न तालाब का, न पोखर का। इनकी क्या परवाह करना। अब ये हमारे रास्ते में आने लगे हैं, प्रगति के रास्ते में अवरोध कर रहे हैं, उन्नति का रास्ता रोक रहे हैं। अब क्या करें? इसका समाधान भी मिस्टर विकास ने दिया। दफन कर दो, पाट दो तालाबों को, मिट्टी डालकर बंद कर दो प्रवाह के रास्तों को, नामो निशान मिटा दो कुएं बावड़ियों का, ऊपर मस्त कॉम्प्लेक्स बना लो, चाहो तो होटल या मॉल बना लो, नहीं तो सड़क निकाल लो। हाँ, फैक्ट्री लगाओ तो नदी के पास लगाना, बड़ी मोटर और बड़ा नल मैनेज कर लेना। मोटर यानी मीडिया, नल यानी नेता। तुष्ट संतुष्ट रखना उन्हें। साफ पानी वहीं नदी से लेना और गंदा पानी उसी में डाल देना। सस्ता सौदा रहेगा। बड़ी मोटर, बड़ा नल, बस यही मैनेज करना है। बाकी किसी की चिंता मत करना। पर्यावरण का रोना रोने वालों को तो सुनना ही मत। उनके पास इसके सिवाय और काम ही क्या है। हाँ, अगर जो नदी उत्थान के रास्ते में आए, वो अड़ंगा लगाए, मार्ग अवरुद्ध करे, तो उसे बंदी बना लो, बांधो उसके हाथ पैर मुंह सब।
पहाड़, पर्यावरण किसी की परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। मैं विकास तुम्हारे साथ हूँ। जैसा मैं कहूँ, करते चलो। मेरे पीछे पीछे चलते चले आओ। एक दिन तुम सबको मंजिल तक पहुँचा दूँगा, अंतिम मंजिल तक। अब बारी है प्यासा कौआ कहानी भाग दो की। नल वाले उस कौए का अगला वंशज। उड़ते उड़ते उसे भी प्यास लगी। इधर उधर देखा, दूर एक मटका दिखाई दिया। नल खुला छोड़ा हुआ वही मटका। पैंदे में नल के नीचे वाले हिस्से में चौंच भर पानी था। कंकड़ डालना बेकार था। उसका गला सूख रहा था। प्यास से बेहाल कौए ने मटका गिरा दिया। पानी का मटका गिरा दिया। मटका फूट गया। ठीकरे बिखर गए। पानी के मटके के ठीकरे इधर उधर बिखर गए। बदहवास कौआ उन ठीकरों पर चोंच मारने लगा। प्यास से बेहाल कौआ बूंद भर पानी भी न पा सका उन ठीकरों से। कौए ने वहीं दम तोड़ दिया। प्यासे कौए के उस वंशज ने वहीं दम तोड़ दिया। आप हर हफ़्ते मुझे सुन रहे हैं, विचार साझा कर मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं, अपने महत्वपूर्ण सुझावों से मुझे लाभान्वित कर रहे हैं। ये सब मुझे प्रेरणा देता है। बस ऐसे ही आप भी चालू रहिए, मैं भी जारी रहती हूँ।